Hello everyone, welcome to reeAcademy. So इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं species in news. तो दो स्पीसीज कल के न्यूज़पेपर में मेंशन किए गए थे जिनका नाम था clouded leopard and oriental darter. तो इन दोनों के बारे में हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं। जो इम्पोर्टेंट चीज़ है इन टॉपिक से वो होता है ये जो स्पीसीज है ये कहाँ पाए जाते हैं, इनका आईयूसीएन स्टेटस क्या है, ठीक है, और इनके नाम। तो आपको ये याद रखना है ये तीनों चीज़। तो जो फैक्ट इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स फैक्टर के लिए वही चीज़ हम यहाँ पे कवर करने जा रहे हैं। तो जो पहला स्पीसीज है वो है Clouded Leopard. यहाँ पे देख सकते हो न्यूज़पेपर का ये article. In a first the elusive clouded leopard sighted in Nagaland mountain. तो जो नागालैंड माउंटेन में मिला है ये Clouded Leopard, कितना ब्यूटीफुल क्रिएचर आप देख सकते हो। तो यहाँ क्या खास है, देखिए ये खास ये है कि ऐसा नहीं है कि ये पहले कभी देखा नहीं गया था, लेकिन ये नागालैंड के माउंटेन्स में पहली बार देखा गया है, ठीक है, और इसीलिए ये न्यूज़ में है। न्यूज़ में रहने का रीज़न ये है कि ये जो स्पीसीज़ है एक्चुअली ये एक लो एलिवेशन स्पीसीज़ है। ये इनका जो रहने का स्थान है, जनरली देखा जाता है कि ये काफ़ी निचले स्तर पे रहते हैं ज़मीन के, लेकिन यहाँ पे ये माउंटेन्स में मिले हैं। तो नागालैंड के माउंटेन में इन्हें पहली बार देखा गया है जिसका एलिवेशन था लगभग सैंतीस सौ मीटर। तो इसीलिए ये इम्पोर्टेंट है। तो इनका जो लार्जली इनहेबिट एरिया था वो था लो एलिवेशन, लेकिन अब ये अपर पार्ट में भी देखने को मिल रहे हैं, तो इसीलिए यहाँ पे ये न्यूज़ में है, ठीक है। ये जो एनिमल है Clouded Leopard, ये मेघालय का स्टेट एनिमल भी है, ठीक है। एग्जाम में पूछा जा सकता है मेघालय का स्टेट एनिमल क्या है। और डिस्ट्रीब्यूशन स्टेटस देखें तो across South East Asia, Himalaya, South East China, Bhutan, Nepal, northern India, Burma, Thailand, Vietnam, Malaysia, Cambodia, Laos और बांग्लादेश। तो इंडिया और इंडिया के पड़ोसी जो देश है वहाँ पे आपको ये देखने को मिलता है। ज़्यादातर ये हिली रीजन में देखने को मिल रहा है आपको, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारे पास स्पीसीज है, अच्छा इसका आईयूसीएन स्टेटस भी इंपॉर्टेंट है। तो ये जो कंप्लीट आप देख सकते हो यहाँ पे एक टेबल की तरह मेंशन किया हुआ कि किस कैटेगरी में क्या होता है। तो पहले सबसे पहले ऐसे स्पीसीज जिनको इवेल्युएट नहीं किया गया है या ऐसे स्पीसीज जिनका डाटा इनसफिशिएंट है, ठीक है। इसके अलावा इसके बाद लीस्ट कंसर्न वाले, फिर near threatened, then vulnerable, endangered, critically endangered, extinct in the world और कम्प्लीटली एक्सटिंक्ट हो जाते हैं, ठीक है। तो इस कैटेगरीज में यहाँ पे रैंक किया जाता है स्पीसीज को। तो जो हमारा Clouded Leopard है वो आपका वल्नरेबल कैटेगरी में आता है, ठीक है। ये फैक्ट आपको याद रखना। नेक्स्ट जो हमारा है स्पीसीज वो है seasonal fluctuation in darters movement being monitored. तो जो आपका ओरिएंटल डार्टर है, ठीक है, ओरिएंटल डार्टर ये आपका न्यूज़ में था और ये उसकी एक इमेज।
इसमें न्यूज़ में इंपॉर्टेंट क्या है, The ranging of Oriental darters has been taken up the monitor seasonal fluctuation in bird movement in Bharatpur Bird Sanctuary, also known as Keoladeo National Park. तो पहला तो ये फैक्ट आपको याद रखना है कि ये नेशनल पार्क है, ये एक बर्ड सेंचुरी है जिसे भरतपुर बर्ड सेंचुरी भी कहते हैं, और ये आपका राजस्थान में है, ठीक है, आपका राजस्थान में। तो ये जो बर्ड स्पीसीज है इन्हें यहाँ पे इसकी मूवमेंट को फ्लक्चुएशन देखा गया, मूवमेंट में फ्लक्चुएशन देखा गया है। और इसका जो एक साइंटिफिक नेम है आपको याद रखना है एंगिया मेलेंगोन्स्टर, ठीक है। ये एक वाटर बर्ड है जो पानी में तैरता है, पानी में, पानी के अंदर भी रहता है, और जब ये पानी के अंदर रहता है तो ये कुछ सांप की तरह नज़र आता है, ठीक है। तो looks like a snake and it swims and dives into water to catch a fish. Distribution area देखें तो across Indian subcontinent, Myanmar, Thailand और इंडोनेशिया में देखने को मिलता है। और आईयूसीएन स्टेटस इसका जो है वो आपका वल्नरेबल से पहले नियर थ्रेटेंड में, तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। तो इसमें ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट होता नहीं है इस तरह के स्पीसीज़ की लिस्ट में, बस आपको यहाँ पे आईयूसीएन स्टेटस, स्पीसीज़ का नाम और कहाँ पाया जाता है ये आपको अच्छे से याद होना चाहिए। तो होप की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही हो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, और इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी reeacademy के टेलीग्राम चैनल पर। तब तक के लिए ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए। Thank you.